अगर आपने इससे पहले वाला पार्ट नहीं देखा है तो हमारे चैनल पे जाके देख लेना। Ellen Austin के कैप्टन ने 2 दिन तक इंतजार किया कि अगर कोई उस जहाज में होगा तो जरूर बाहर आएगा, लेकिन कोई उस जहाज में नहीं था। उसके बाद कैप्टन ने यह फैसला किया कि वो खुद उस जहाज के अंदर जाके देखेंगे और उन्होंने ऐसा किया भी। जब कैप्टन उस जहाज के अंदर गए तो उन्होंने देखा कि सारी चीजें अपनी अपनी जगह पे रखी हुई हैं। ये सब देखने के बाद कैप्टन ने ये फैसला लिया कि वो इस जहाज को भी अपने साथ लेकर जाएंगे। उन्होंने अपने आधे क्रू को इस जहाज के अंदर भेज दिया। दोनों जहाज कुछ दूर तक साथ में थे, लेकिन अचानक एक समुद्री तूफान आ जाता है जिसमें दोनों जहाज अलग हो जाते हैं। कुछ देर बाद तूफान रुक जाता है। अब Ellen Austin के कैप्टन दोबारा उस जहाज को ढूंढने की कोशिश करते हैं क्योंकि उस जहाज में उनके आधे क्रू मेंबर्स थे। अभी कैप्टन को अपने दूरबीन में दूर वो जहाज दिख जाता है, लेकिन जब वो उसके पास जाते हैं तो पता लगता है कि फिर से उस जहाज में कोई नहीं है। क्रू मेंबर्स कहाँ गए इसका पता किसी को नहीं चला। फिर से कैप्टन ने क्रू मेंबर्स को दोबारा उस जहाज को चलाने के लिए भेजा ताकि वो उसे अपने साथ ले जा सके, लेकिन एक बार फिर वैसा ही हुआ, क्रू मेंबर्स गायब हो गए और आज तक किसी को भी पता नहीं चला कि वो क्रू मेंबर्स और वो जहाज आखिर कहाँ गायब हो गए। तो ये थी कहानी बरमुडा ट्रायंगल की, जो आज तक एक रहस्य बना हुआ है और आज तक इस रहस्य को कोई नहीं सुलझा सका। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर देना, ऐसे ही अमेजिंग वीडियोस हरदम देखने के लिए।